हलो बच्चों गूड मॉर्निंग यहां पर देखिए मैं क्लास एट के बच्चों के लिए बैलेंसिंग केमिकल इक्वेशन्स में से एक कोशन आपको बताने जा रहा हूं जिसमें आपके रियक्टेंट हैं C प्लस SO2 इनको बैलेंस करना भी भी balance नही है तो यहां पर देख लेते हैं लेप्ट HAND SÁID में right hand side में C है आपका 1 और ये 1 2 और S है आपका 2 और O है आपका 1 तो इसको balance कैसे करेंगे for balancing carbon carbon को balance करते हैं पहले यहां पर देखिए C1 है यहां पर 2 है अगर यहां पर फिलाल यहां पर 2 लगा देते हैं तो 2C plus SO2 it gives CS2 plus CO देखिए carbon तो balance हो गया CC2 है और यहां पर C2 है S1 है यहां पर S2 है अब S2 है तो इसको balance करते हैं sulfur को यहां पर देखिए balance नहीं है S balance नहीं है for balancing sulfur S ठीक है तो यहां पर देखिए 2C plus 2SO2 gives CS2 plus CO अभी यहां पर देखिए left hand side में क्या है left hand side में C2 है S2 है O4 है यह O4 हो जाएगा यह 2 into 2 O4 हो जाएगा right hand side में क्या है C आपका 1 plus 1 2 है S2 है यह 2 है और O आपका 1 है अब O को oxygen को हम balance करेंगे के लिए यहां पर देखिए 2C plus 2SO2 it gives CS2 plus 4C अगर कर देखिए यहां पर अगर 4 लगा देखिए यहां पर चार हैं हम इसको भी चार कर देते हैं यह 4 हमने लगा दिखिए तो balance हो गया but final check में finally जो है यहां पर C क्या है left hand side में और right hand side यहां पर देखिए C कितने हो गया C है आपका 2 2 है और S है आपका 2 2 है और O O है तो हम अभी जो हमारा imbalance है यहां पर देखिए यहां पर देखिए यहां पर देखिए यहां पर देखिए तो हम अभी जो हमारा imbalance है वह सिप आपका क्या है carbon यह कारवन आपका imbalance है इसको balance करने के लिए 5 यह जो हमने तू लिख रखाए आप इसको change करेंगे और इसको कर देंगे 5C plus 2SO2 gives CS2 plus 4C हो देखिए यहां पर 5C balance हो गया 5C है यहां पर 4C plus 1C 5C हो गया S2 है 2S है S2 हो गया यह और O आपका 2 into 2 4 है O के 4 हो गया ठीक है तो यह equation आपका balance हो गया तो इस तरह से step by step left hand side और right hand side लिख के आप इस तरह के difficult chemical equations को balance कर सकते हैं और हमारे हम और भी balancing के questions आपको बताने वाले हैं इसलिए हमारे चैनल को subscribe जरूर करते हैं